नमस्कार, chanakya ias academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं इस प्रश्न के साथ। प्रश्न है कि राज्यों के राजस्व आत्मनिर्भरता से ही वास्तविक सहकारी संघवाद को प्राप्त किया जा सकता है, कथन की समीक्षा करें। और यह जो प्रश्न आपसे पूछा गया है यह संबंधित है आज के संपादकीय से। आज तीन संपादकीय को शामिल किया गया है, जिसमें पहला संपादकीय जिसका शीर्षक है valley's voice, इसे लिया गया है द हिंदू से, और यह संपादकीय gs paper सेकंड में राज व्यवस्था के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। वहीं दूसरा संपादकीय जिसका शीर्षक है होप एमिड अनसर्टेनिटी, इस संपादकीय को भी हिंदू न्यूज़पेपर से लिया गया है और यह संपादकीय gs paper थर्ड में इकोनॉमिक एंड सोशल डेवलपमेंट के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। वहीं तीसरा संपादकीय जिसका शीर्षक है ए हाफ स्टेप, इसे लिया गया है इंडियन एक्सप्रेस से और यह संपादकीय gs paper थर्ड में इकोनॉमिक एंड सोशल डेवलपमेंट के दृष्टिकोण से उपयोगी है। चलिए एक एक कर विस्तार पूर्वक इन संपादकीय पर चर्चा करते हैं, लेकिन उससे पहले कल पूछे गए प्रश्न का देखते हैं कि सही जवाब क्या है। प्रश्न है कि निम्न कथनों पर विचार करें। पहला, स्टार्स प्रोजेक्ट के अंतर्गत संपूर्ण देश को शामिल किया गया है। दूसरा, स्टार्स प्रोजेक्ट से संबंधित लागत में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष से सहायता प्राप्त करने का भी प्रावधान है। उपर्युक्त में से असत्य कथन है। ध्यान दीजिएगा, सवाल क्या था कि असत्य कथन है, तो इसका या सही जवाब यहां पर है क्या कि ऑप्शन सी पहला और दूसरा। वह इसलिए क्योंकि स्टार्स प्रोजेक्ट के अंतर्गत संपूर्ण देश को शामिल नहीं किया गया है, बल्कि छह राज्यों को शामिल किया गया है। यह छह राज्य कौन-कौन से हैं? तो हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, केरल और उड़ीसा। वहीं स्टार प्रोजेक्ट से संबंधित लागत में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष से सहायता प्राप्त करने का प्रावधान है, यह भी गलत है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के स्थान पर सही जवाब क्या है? वह है विश्व बैंक। तो यह जो सवाल है कि उपयुक्त में से असत्य कथन है, तो दोनों, पहला और दूसरा, मतलब ऑप्शन सी सही है। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने पहले संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है valley's voice. और इसका आधार क्या है? इसका आधार है गुपकर घोषणा पर राजनीतिक गठबंधन।
पहले हम यह देखते हैं कि गुपकर घोषणा आखिर है क्या। तो बात यह है कि 4 अगस्त 2019 को नेशनल कॉन्फ्रेंस के अध्यक्ष फारूक अब्दुल्ला के आवास, जिसका नाम क्या है, गुपकर, तो गुपकर आवास पर जम्मू कश्मीर के प्रमुख जो राजनीतिक दल हैं उनके नेताओं की बैठक हुई और उस बैठक में घोषणा की गई। तो क्या प्रमुख घोषणा हुई, जरा उस पर गौर कीजिए कि अनुच्छेद 35 ए और अनुच्छेद 370 में संशोधन या उसे खत्म करना, और दूसरा जम्मू कश्मीर राज्य का बंटवारा। तो ये दोनों चीजें, क्या अनुच्छेद 35 ए और 370 में संशोधन या उसे खत्म करना और जम्मू कश्मीर राज्य का बंटवारा, या जम्मू कश्मीर और लद्दाख के लोगों के विरुद्ध आक्रामकता होगी किसकी, केंद्र की या केंद्र के सरकार की। और ठीक उसके अगले दिन मतलब 5 अगस्त 2019 को केंद्र की सरकार के द्वारा अनुच्छेद 370 में संशोधन किया गया और फिर आगे चलकर जम्मू कश्मीर राज्य पुनर्गठन अधिनियम को पारित किया गया। और जम्मू कश्मीर राज्य पुनर्गठन अधिनियम के पारित होने के साथ ही जम्मू कश्मीर को एक विशेष प्रावधान जो दिया गया था, विशेष उपबंध की जो व्यवस्था की गई थी भारतीय संविधान में, वह समाप्त कर दिया गया। और फिर 5 अगस्त 2019 के बाद जिस अनुच्छेद 370 में संशोधन की बात कही गई थी, तो उसके बाद जम्मू कश्मीर में किसी प्रकार की कोई बड़ी राजनीतिक प्रक्रिया ना हो, तो इसके लिए हुआ यह कि जम्मू कश्मीर के प्रमुख राजनीतिक दल के नेताओं को उनके घरों में नजरबंद कर दिया गया। फिर समय के साथ-साथ इन नजरबंद नेताओं को रिहा किया गया और जैसे-जैसे ये नेता रिहा होते चले गए, गुपकर घोषणा को बल मिलता चला गया। और फिर हाल ही में 14 महीने के बाद पीडीपी की नेता महबूबा मुफ्ती रिहा हुई है और रिहाई के बाद जम्मू कश्मीर के प्रमुख राजनीतिक दलों के बीच में बैठक हुई और उस बैठक में एक निर्णय लिया गया। क्या निर्णय लिया गया? कि people's alliance for Gupkar declaration, इसका निर्माण किया गया, जिसमें जम्मू कश्मीर के लगभग सभी क्षेत्रीय राजनीतिक दल शामिल हैं, वहीं सीपीआई भी उसमें शामिल है। अब यह जो people's alliance for Gupkar declaration है, तो यह कोई राजनीतिक गठबंधन नहीं है, बल्कि यह एक विचार है। यह क्या विचार है? विचार है कि केंद्र एवं जम्मू कश्मीर की राजनीति में टकराव का। और यह विचार यह दिखाता है कि राष्ट्रीय राजनीति की मुख्य धारा से कश्मीर का अलगाव हो रहा है, मतलब कश्मीर अलग हो रहा है। अब जरा इन बातों पर गौर कीजिए। 2015 ईस्वी में जम्मू कश्मीर में बीजेपी और पीडीपी के गठबंधन वाली सरकार का गठन किया गया।
वहीं बीजेपी के नेतृत्व वाली जो एनडीए की सरकार थी, उस एनडीए की सरकार को नेशनल कॉन्फ्रेंस ने भी समर्थन दिया था। तो मतलब यहाँ पर यह है कि बीजेपी ने जहाँ जम्मू कश्मीर राज्य के स्तर पर पीडीपी के साथ, वहीं नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ केंद्र के स्तर पर सरकार का गठन किया है। कांग्रेस ने भी जम्मू कश्मीर के इन दोनों, मतलब पीडीपी और नेशनल कॉन्फ्रेंस, इन दोनों क्षेत्रीय राजनीतिक दलों के साथ गठबंधन सरकार का गठन किया है। तो ये जो कदम है बीजेपी के द्वारा और कांग्रेस के द्वारा, तो ये उस समय काफी प्रगतिशील प्रवृत्ति माना गया। और इस प्रकार की राजनीतिक घटना ने कश्मीर की राजनीति को राष्ट्रीय राजनीति की मुख्य धारा में शामिल किया। लेकिन ऐसी बात नहीं है कि स्वायत्तता और स्वनिर्णय, जिसकी बात घाटी में हमेशा से की जाती रही, उस पर बहस नहीं हुई, परंतु कश्मीर की राजनीति का यह अनिवार्य हिस्सा कभी भी नहीं बनी, मतलब स्वायत्तता और स्वनिर्णय का मामला। परंतु बीजेपी नेतृत्व वाली जो केंद्र सरकार है, उस केंद्र सरकार ने जम्मू कश्मीर के क्षेत्रीय दलों को सॉफ्ट सेपरेटिस्ट की संज्ञा दी। वहीं राज्य की एजेंसियों का प्रयोग इन क्षेत्रीय राजनीतिक दलों के विरुद्ध किया। अब संपादकीय में यह बात कही जा रही है कि बल प्रयोग के द्वारा भले ही किसी भी नीति को जमीनी तौर पर लागू किया जा सकता है, परंतु लोकतांत्रिक समाज में ऐसे नैतिक विचार के चयन की अनुमति नहीं दी जा सकती। वहीं इससे हटकर एक बात यह है कि पिछले कुछ वर्षों में अगर हम बात करें पीडीपी की और नेशनल कॉन्फ्रेंस की, तो इनका जनाधार सिमटता चला गया और यह सिमट कर कश्मीर तक ही सीमित है, क्योंकि जम्मू और लद्दाख के क्षेत्र में बीजेपी और कांग्रेस की पकड़ मजबूत हुई है। तो इसका अर्थ यहाँ पर यह है कि पीडीपी और नेशनल कॉन्फ्रेंस का जो राजनीतिक आधार है वह काफी सिमटता जा रहा है और साथ ही साथ जम्मू कश्मीर को जो विशेषाधिकार मिला हुआ था इस राज्य को, वह भी समाप्त हो चुका है। तो इनकी बेचैनी जो है वह बढ़नी स्वाभाविक है और इसी बेचैनी का परिणाम है गुप्त कर घोषणा। परंतु राष्ट्रीय एकता में वृद्धि के लिए यह आवश्यक है कि नियमित वार्ता होनी चाहिए केंद्र और जम्मू कश्मीर के जो क्षेत्रीय राजनीतिक दल हैं उनके बीच, और इस नियमित वार्ता के लिए अनुकूल वातावरण का निर्माण भी आवश्यक है, तभी राष्ट्रीय एकता मजबूत होगी। इसीलिए यह आवश्यक है कि केंद्र गुप्तकर घोषणा की संवेदनशीलता को समझे और राष्ट्रीय सुरक्षा को प्राथमिकता देते हुए जम्मू कश्मीर के क्षेत्रीय राजनीतिक दल के साथ वार्ता प्रारंभ करे।
तो इस प्रकार हमने गुपकर घोषणा एवं उससे उपजी हुई परिस्थितियों पर चर्चा की। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने अगले संपादकीय की ओर। हमारा जो अगला संपादकीय है इसका शीर्षक है होप एमिड अनसर्टेनिटी, और इसका आधार क्या है? इसका आधार है आईएमएफ का वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक। हमने कल के संपादकीय में भी आईएमएफ के वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक पर चर्चा की थी, लेकिन उसका संदर्भ अलग था। यहां संदर्भ पिछले संपादकीय से थोड़ा भिन्न है। क्या है वो देखिए कि आईएमएफ के द्वारा जारी वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक के अगर शीर्षक पर गौर करें तो शीर्षक क्या है? A long and difficult ascent. तो यह संकेत देता है क्या कि भविष्य में वैश्विक स्तर पर जो आर्थिक चुनौतियां मिलेंगी उसका यह संकेत है। अब आईएमएफ ने वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक में वृद्धि दर से संबंधित जो अनुमान लगाया है उसके अनुसार वैश्विक अर्थव्यवस्था में इस वर्ष संकुचन रहेगा। कितने का? 4.4% का। हालांकि यह संकुचन का अनुमान जून महीने में लगाए गए अनुमान 5.2% से कम है, जो थोड़ा सुखद है। वहीं 2021 ईस्वी में उत्पादन दर में वृद्धि होगी, उत्पादन में वृद्धि होगी और यह वृद्धि कितनी की होगी? 5.2%। वृद्धि दर में आईएमएफ ने जो अद्यतन अनुमान लगाया है उसका जरा आधार देखते हैं। आधार क्या है? आधार है कि जितनी भी बड़ी अर्थव्यवस्थाएं हैं उन बड़ी अर्थव्यवस्थाओं के जो दूसरी तिमाही है उस दूसरी तिमाही में आर्थिक क्रियाकलाप में तेजी देखी जा रही है, जिसका कारण है लॉकडाउन के नियमों में ढील, और लॉकडाउन के नियमों में ढील दिए जाने के कारण आर्थिक क्रियाकलाप में वृद्धि दिख रही है। और जुलाई सितंबर, जुलाई से सितंबर इन अवधि में आर्थिक सुधार में मजबूती के संकेत हैं। लेकिन उसी अद्यतन अनुमान में कुछ बातों का ध्यान भी रखा गया है। वो ध्यान क्या रखा गया है कि अप्रैल में वैश्विक अर्थव्यवस्था अपने निम्न स्तर पर मौजूद थी, क्योंकि वैश्विक स्तर पर लगभग लॉकडाउन की स्थिति थी, ठीक है। और वर्तमान में क्या दिख रहा है कि आर्थिक सुधार के संकेत दिख रहे हैं, परंतु कोरोना वायरस के संक्रमण के प्रसार की संभावना अभी भी बनी हुई है। और अगर यह संभावना अभी भी बनती है और इसका संक्रमण होता है तो फिर लॉकडाउन की स्थिति देखी जा सकती है, और अगर फिर लॉकडाउन की स्थिति देखी जाएगी तो आर्थिक क्रियाकलाप फिर से धीरे-धीरे कम होता चला जाएगा। कोरोना वायरस के कारण मध्यावधि आर्थिक स्थिति पर क्या प्रभाव पड़ा है, तो इसके अध्ययन पर आधारित अनुमान में आईएमएफ का कहना है कि श्रम बाजार में अभी भी श्रमिकों की पूर्ति पर्याप्त नहीं है। वहीं आर्थिक अनिश्चितता और बैलेंस शीट में पर्याप्त सकारात्मकता नहीं दिखने के कारण निजी निवेश में कमी है और उसमें ठहराव है। स्कूल के लंबे समय तक बंद रहने के कारण मानव पूंजी बुरी तरीके से प्रभावित हुई है। तो वैश्विक वृद्धि में साढ़े तीन प्रतिशत तक की कमी होने का अनुमान है इस मध्यावधि में। और अगर नुकसान का आकलन करें तो कोरोना से पूर्व जिस लक्ष्य का निर्धारण किया गया था, तो अगर उससे तुलना करते हैं तो 2020-25 की इस अवधि में यह नुकसान कितना है? 28 ट्रिलियन डॉलर का। महामारी ने, आईएमएफ के अनुसार, महामारी ने ना केवल विभिन्न देशों के बीच बल्कि देश में असमानता में वृद्धि की है। तो यहां यह आवश्यक है कि संपादकीय में यह बात कही गई है कि यहां यह आवश्यक है कि वैश्विक स्तर पर विभिन्न देश मिलकर इस दिशा में कार्य करें कि जल्द से जल्द ना केवल टीके का निर्माण हो, बल्कि यह जो नया टीका है कोरोना वायरस के विरुद्ध, उसकी उपलब्धता सबको हो सके, इसको भी सुनिश्चित करें। क्योंकि जितनी जल्दी टीका उपलब्ध होगा और सार्वभौमिक टीकाकरण होगा, उतनी ही जल्दी वैश्विक आय में वृद्धि होगी। अनुमान है कि कोरोना महामारी का चिकित्सकीय समाधान वैश्विक आय में 2025 तक लगभग 9 ट्रिलियन डॉलर की वृद्धि कर सकता है। तो इस प्रकार हमने इस संपादकीय के माध्यम से आईएमएफ द्वारा जारी हालिया वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक पर चर्चा की। चलिए बढ़ते हैं अब अपने तीसरे संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है ए हाफ स्टेप। और इसका आधार क्या है? इसका आधार है जीएसटी क्षतिपूर्ति, मतलब goods and services tax compensation. अब जरा एक नजर हम डालते हैं वस्तु एवं सेवा कर या जीएसटी पर। हमें यह पता है कि 101वें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा जीएसटी को लागू किया गया, जो एक अप्रत्यक्ष कर है। तो जब जीएसटी को संपूर्ण देश में 1 जुलाई 2017 को लागू किया गया, तो लागू करने से पूर्व केंद्र और राज्य के बीच में एक विवाद सामने आया था। और यह विवाद इस बात पर था कि राज्यों को यह आशंका थी कि जीएसटी के लागू होने के बाद राज्यों को अप्रत्यक्ष कर से जो राजस्व की प्राप्ति होती है उसमें कमी आएगी, क्योंकि राज्यों के राजस्व आय का प्रमुख स्रोत अप्रत्यक्ष कर होता है। तो राज्यों के इस शंका का समाधान करने के लिए GST compensation to states bill 2017 लाया गया।
और इस बिल के माध्यम से जीएसटी कंपनसेशन फंड बनाया गया और इस फंड में राशि कहां से आएगी? तो कंपनसेशन सेस के द्वारा। सेस जिसका अर्थ है कि कर पर कर, मतलब यहां पर यह है कि आप यह मान लें कि अगर 100 रुपए पर 10% अगर कर देना हो, उसके अलावा 10% अगर सेस देना हो तो कुल कितनी राशि देनी पड़ेगी? तो देखिए 100 रुपए पर 10% कितना हुआ? 10 रुपए। और वहीं मैं क्या कर रहा हूं, सेस कितना? 10%। तो सेस क्या होता है? कर पर कर होता है। तो कर की राशि यहां पर कितनी है? 10 रुपए। और 10 रुपए का 10% कितना होगा? 1 रुपए। तो कुल कितना कर देना होगा? 11 रुपए। तो सेस हम यहां पर समझ गए। तो यह जो कंपनसेशन सेस था वह किस पर लगाया जाएगा, किन वस्तुओं पर लगाया जाएगा? तो जो विलासितापूर्ण वस्तुएं हैं उन पर, और ऐसी वस्तुएं जो पर्यावरण के दृष्टिकोण से अनुकूल नहीं है, जैसे कि कोयला। तो अब इस कंपनसेशन सेस के द्वारा जो भी राशि, ध्यान दीजिएगा, जो भी राशि प्राप्त होगी उसे कहां जमा करना है? जीएसटी कंपनसेशन फंड में। और फिर ध्यान दीजिएगा, और फिर राज्यों को जीएसटी के लागू होने के बाद जो राजस्व में उनको हानि होती है तो उसकी क्षतिपूर्ति इस कंपनसेशन फंड के द्वारा की जाएगी। तो अब यहां पर यह है कि वह क्षतिपूर्ति किस आधार पर होगी? तो एक आधार वर्ष लिया गया 2015-16। तो मान लें कि 2015-16 में किसी राज्य का अगर जो राजस्व था वो कितना था? 100 रुपए। जीएसटी लागू होने के बाद वह कितना हो गया? मान लें कि 80 रुपए। तो उसे कितने का नुकसान हुआ? 20 रुपए का। और यह जो 20 रुपए है इसकी क्षतिपूर्ति किससे की जाएगी? इस कंपनसेशन फंड के द्वारा। वहीं पर इसमें यह भी व्यवस्था है कि इसमें 14% प्रति वर्ष की वृद्धि भी की जाएगी। और यह जो कंपनसेशन जो दिया जाएगा राज्यों को वह कब तक? 2020 तक दिए जाने का प्रावधान था। लेकिन हाल के जीएसटी काउंसिल की बैठक में यह निर्णय लिया गया कि अब इस सीमा का विस्तार कर दिया जाएगा। देखिए, अब हमें यह पता है कि कोविड 19 महामारी के कारण आर्थिक क्रियाकलाप काफी सीमित हो चुका है और आर्थिक क्रियाकलाप के सीमित होने के कारण राज्यों के या केंद्र के कर संग्रह में कमी आई है। और कर संग्रह में यह कमी दोनों स्तरों पर, मतलब प्रत्यक्ष कर संग्रह में भी कमी आई है और अप्रत्यक्ष कर संग्रह में भी कमी आई है। और अगर अप्रत्यक्ष कर संग्रह में कमी आती है, इसका मतलब कि जीएसटी जो संग्रह है उसमें कमी आई है। इसका मतलब फिर यहां पर यह भी है कि कंपनसेशन से संग्रह में भी कमी आई। तो जीएसटी क्षतिपूर्ति कितनी हो सकती है? तो मौजूदा वित्त वर्ष मतलब 2020-21 में जीएसटी की क्षतिपूर्ति का अनुमान कितना है? 3 लाख करोड़ रुपए का। वहीं कंपनसेशन सेस का संग्रह कितना है? पैंसठ हजार करोड़ रुपए का। तो मतलब यहां पर यह है कि क्षतिपूर्ति का अंतर कितना, यहां पर देखिए 2.35 लाख करोड़ रुपीस, मतलब इतनी क्षतिपूर्ति के लिए आवश्यक राशि है।
अब यहां पर यह है कि केंद्र, ध्यान दीजिएगा कि यह जो राशि है क्षतिपूर्ति की 2.35 लाख करोड़ रुपीस, इसकी व्यवस्था कैसे हो, और यह विवाद रहा किसके बीच, केंद्र और राज्य के बीच में। तो इसकी क्षतिपूर्ति कैसी हो, तो केंद्र ने राज्य को एक सुझाव दिया। क्या सुझाव दिया कि राज्य क्या करे कि वह उधार ले ले, और राज्य को उधार कहां से मिलेगी, आरबीआई से। केंद्र इसमें क्या कर लेगी, केंद्र इसमें राज्य को आरबीआई से उधार लेने में मदद कर देगी। तो यह जो केंद्र के द्वारा सुझाव दिया गया क्षतिपूर्ति के संदर्भ में राज्यों को, तो यह दोनों के बीच में गतिरोध का कारण बना रहा। अब इसका समाधान निकला है। क्या समाधान निकला है? केंद्र ने समाधान के रूप में यह बात कही है कि क्षतिपूर्ति के लिए यह जो आवश्यक राशि है उसमें से 1.1 लाख करोड़ रुपया यह जो है इसकी पूर्ति केंद्र द्वारा की जाएगी राज्यों को। कैसे? उधार लेकर, मतलब केंद्र उधार लेगी। यह एक स्वागत योग्य कदम है। वो किस संदर्भ में? वह इस संदर्भ में कि केंद्र के द्वारा यह जो कदम उठाया गया है उधार लेने का, यह राज्यों के राजस्व कमी को पूरा करेगी। अब देखिए यह क्यों जरूरी है वर्तमान में, वह इसलिए क्योंकि जहां केंद्र के लिए आवश्यक है कि वह निवेश में वृद्धि करे, वहीं राज्यों के लिए भी यह आवश्यक है कि वह अपने निवेश में वृद्धि करे। तो मतलब यहां पर यह है कि केंद्र के द्वारा राज्य को अब जो नई राशि की प्राप्ति होगी, राज्य क्या करेगा, उसे वह निवेश करेगा। दूसरी बात यहां पर यह है कि केंद्र ने यह जो 1.1 लाख करोड़ रुपए के उधार की बात की है, तो यह केंद्र सरकार की प्रतिबद्धता दिखती है जीएसटी अधिनियम के संदर्भ में, जो संसद में तत्कालीन वित्त मंत्री के द्वारा यह बात कही गई थी कि जो जीएसटी के लागू होने के बाद क्षतिपूर्ति होगी तो फिर केंद्र इस क्षतिपूर्ति की भरपाई करेगा। वहीं केंद्र ने जो उधार लिया है तो उसमें जो ब्याज अदायगी की दर होगी वह कम होगी। देखिए, अगर राज्य बाजार से उधार प्राप्त करता तो फिर विभिन्न राज्यों को उनकी आर्थिक स्थिति के अनुसार ब्याज दर की अदायगी अलग-अलग करनी पड़ती। वह इसलिए कि जिन राज्यों की आर्थिक स्थिति अच्छी है उन्हें उधार तुरंत भी उपलब्ध हो जाता, साथ ही साथ उसमें ब्याज की दर भी कम देनी पड़ती। वहीं जिन राज्यों की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है उन्हें उधार प्राप्त करने में कठिनाई होती है, साथ ही साथ अगर वो उधार प्राप्त भी कर लेते तो उस पर ब्याज दर की जो अदायगी होती वह ज्यादा होती। वहीं एक प्रमुख बात यह है कि जो केंद्र सरकार कह रही है कि केंद्र के राजकोषीय घाटे पर इस उधार का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा।
क्योंकि केंद्र जो राशि प्राप्त करेगी वह किस माध्यम से करेगी? लोक लेखा निधि के माध्यम से करेगी। मतलब यह कि वह संचित निधि के माध्यम से नहीं करेगी। केंद्र ने इस मार्ग के द्वारा, ध्यान दीजिएगा, इस मार्ग के द्वारा पहले भी राशि प्राप्त की है और लोक लेखा निधि मार्ग के द्वारा जब केंद्र सरकार राशि प्राप्त करती है या उधार प्राप्त करती है तो फिर वह राजकोषीय गणना में शामिल नहीं होती है। तो यही कारण है कि केंद्र क्या कर रही है कि राजकोषीय घाटा इससे अप्रभावित होगा। परंतु अब यहां सवाल है, सवाल क्या है कि अगर केंद्र सरकार, ध्यान दीजिए कि 1.1 लाख करोड़ रुपया अगर उधार के रूप में प्राप्त करती है और यह राजकोषीय घाटे को अप्रभावित रखती है, और यहां पर यह भी उल्लेखनीय है कि केंद्र सरकार जो उधार प्राप्त कर रही है तो भविष्य में जीएसटी कंपनसेशन फंड के द्वारा उसकी पूर्ति कर देगी, बस वह जो उधार है उस उधार को वह वापस कर देगी, तो फिर केंद्र सरकार पूरी क्षतिपूर्ति क्यों नहीं कर रही है? मतलब यह कि केंद्र सरकार 1.1 लाख करोड़ रुपया के अलावा केंद्र सरकार को पूरी की पूरी जो क्षतिपूर्ति राशि है उसको केंद्र सरकार उधार के द्वारा प्राप्त करे और राज्यों को दे दे, लेकिन केंद्र सरकार ऐसा नहीं कर रही है। वहीं आगे देखिए कि अगर 1.1 लाख करोड़ रुपया केंद्र सरकार उधार लेने के लिए तैयार है तो फिर शेष राशि को कौन चुकाएगा? क्या शेष राशि के संदर्भ में यह बात मान लेनी चाहिए राज्यों को कि यह एक्ट ऑफ गॉड का परिणाम है और उसे भूल जाना चाहिए? अब यहां पर यह महत्वपूर्ण है कि क्या कि वर्तमान परिस्थिति को देखते हुए केंद्र राजकोषीय अनुशासन पर बल ना दे, क्योंकि वर्तमान आर्थिक सुस्ती से बाहर निकलने के लिए यह आवश्यक है कि सार्वजनिक निवेश में बढ़ोतरी हो, और सार्वजनिक निवेश में बढ़ोतरी केंद्र के नेतृत्व में ही की जा सकती है। साथ ही राज्य सरकार के लिए भी यह आवश्यक है कि जो क्षतिपूर्ति संबंधित प्रश्न है उस पर वह अपना लचीला रुख अपनाए, क्योंकि तभी हम कोऑपरेटिव फेडरलिज्म मतलब कि सहकारी संघवाद की भावना या उसके उद्देश्य को प्राप्त कर सकते हैं। तो इस प्रकार हमने तीसरे संपादकीय के माध्यम से जीएसटी कंपनसेशन से संबंधित जो विवाद है उसको हमने देखा और क्षतिपूर्ति के लिए जो उपाय अपनाए गए हैं उस पर भी हमने चर्चा की। अब एक नजर आज के इस प्रश्न पर। प्रश्न है कि निम्न में से किस रिपोर्ट को आईएमएफ द्वारा जारी किया जाता है? देखें, पहला ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट, दूसरा वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक, तीसरा एनवायरमेंटल परफॉर्मेंस इंडेक्स, चौथा ग्लोबल कॉम्पिटिटिव इंडेक्स। सही विकल्प का चयन करें। ऑप्शन ए पहला दूसरा, ऑप्शन बी दूसरा तीसरा, ऑप्शन सी तीसरा चौथा और ऑप्शन डी पहला चौथा। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.